हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? अगर आप ड्रॉप कर रहे हैं और आपके मन में भी ये क्वेश्चन आ रहा है कि जो इस बार हुआ अगर अगली बार भी वही हो गया तो क्या करेंगे, तो ये वीडियो आपके लिए है। आप पूरा एंड तक देखना और एटलीस्ट इससे आपके बेसिक लाइफ के फंडे क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, मैं आपको अपने बारे में बताऊं तो मैं अराउंड टेन इयर्स से टीचिंग लाइन में हूं। मैं स्टूडेंट्स को टीच कर रहा हूं, मेंटर कर रहा हूं और एज ए टीचर भी हूं और एज ए स्टूडेंट भी हूं। स्टूडेंट इन द सेंस मैंने gate 2020 दिया था और उसमें अंडर हंड्रेड रैंक मेरी आई थी। तो मैं एज ए स्टूडेंट भी साथ साथ चलता रहता हूं। मैं अपनी लाइफ को एज ए स्टूडेंट लाइफ भी बना के चलता हूं ताकि मैं स्टूडेंट कम्युनिटी को बहुत क्लोजली और बहुत अच्छे से एनालाइज कर सकूं। तो मैं ऐसा नहीं करता कि मैं एज ए टीचर ही काम करता रहूं, मैं सिर्फ लोगों को सलाह देता रहूं और अपने ऊपर उसको इम्प्लीमेंट ना करूं। मैं अपने ऊपर भी चीजों को इम्प्लीमेंट करता हूं और देखता हूं जो मैं प्रॉब्लम फेस कर रहा हूं उसको मैं किस किस स्टाइल से हैंडल कर रहा हूं, तो वही वेज मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करता हूं। तो सिंपली मैं बस इतना कहना चाहता हूं कि मैं आप लोगों के बहुत नजदीक हूं, क्योंकि मैं भी खुद स्टूडेंट लाइफ को फेस डेली बेसिस पे करता रहता हूं, मैं भी स्टडी करता रहता हूं, तो मुझे भी अच्छे से समझ में आती है कि क्या-क्या प्रॉब्लम स्टूडेंट्स फेस करते हैं। तो बिल्कुल उसी स्टाइल का वीडियो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा हूँ। ठीक है, ओके। तो देखो, मैं सिंपली बात करता हूँ, मैं डायरेक्टली वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। देखो, दो कैटेगरी के स्टूडेंट्स होते हैं भाई। ओके, जो मैंने दस सालों में सीखा है वो सब कुछ मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। एक कैटेगरी वन है और दूसरी है कैटेगरी टू। कैटेगरी वन के स्टूडेंट्स क्या करते हैं, उन्होंने कोई पर्टिकुलर वे से स्टडी करी बट उनको सक्सेस नहीं मिली। ठीक है, सक्सेस नहीं मिली और क्या करेंगे, उसी वे से दोबारा स्टडी करेंगे और एक्सपेक्ट करेंगे कि हमें सक्सेस मिल जाए। तो ऑब्वियसली आपको लग रहा होगा बिल्कुल बकवास बात है भाई, एक तरीके से स्टडी करी आपको सक्सेस नहीं मिली तो फिर वही तरीका फॉलो करके और आप सोच रहे हैं कि मेरे को सक्सेस मिल जाएगी। ऑब्वियसली ये बेवकूफी है बहुत, मतलब ऐसा को हो ही नहीं सकता कि इस स्टाइल स्टाइल से आपको सक्सेस मिल जाएगी, है ना। This is not at all possible, but still expectations रह जाती हैं मन में। तो अगर इस टाइप के कैटेगरी में हैं आप लोग तो भाई थोड़े से सावधान हो जाओ, आपको बहुत कुछ सीखना पड़ेगा और आपको बहुत मेजर चेंजेस लाने पड़ेंगे अपने शेड्यूल के अंदर। आपको ये बात तो बिल्कुल बकवास लग रही है बट फैक्ट बताता हूं मैं आपको, मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, more than sixty percent of student community is like this only. ठीक है, स्टाइल चेंज नहीं करेंगे, उसी स्टाइल से पढ़ाई करेंगे और अगली बार एक्सपेक्ट करेंगे कि मेरी रैंक इंप्रूव हो जाएगी या कुछ हो जाएगा। ऐसा कभी नहीं होगा, अभी मिरेकल कभी नहीं होता। ठीक है, ये सब बकवास बात है, ये सब कहने की बात होती है कि एक स्टाइल फॉलो किया, शायद हमने अच्छे से तैयारी नहीं करी होगी तो इसी स्टाइल से दोबारा से तैयारी करते हैं और शायद कुछ बात बन जाएगी। ऐसा कभी नहीं होता।
अब मैं आपको इस बात का भी आंसर करता हूं कि मोर देन 60% ऑफ स्टूडेंट्स ऐसा क्यों करते हैं। मतलब बात तो बिल्कुल अजीब लग रही है आपको कि सेम स्टाइल फॉलो कर रहे हैं और फिर भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बट एक्चुअली होता क्या है ना, नोइंगली या अननोइंगली इस हिसाब से काम हो जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल, पहला मंथ आपने बहुत अच्छे से स्टडी करी, खूब मन से खूब जोर लगा के पढ़ाई करी। सेकंड मंथ में थोड़ा सा और ढीले हो गए, काम करने का ज्यादा मन नहीं करता। थर्ड मंथ जब स्टार्ट हुआ प्रिपरेशन का तो भाई बिल्कुल ही हिम्मत हार गए, बहुत कम स्टडी कर रहे हैं, पढ़ते पढ़ते नींद आने लगी, बुक्स पढ़ रहे हैं तो बुक्स पढ़ते पढ़ते नींद आने लगती है, कोई वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो देखते देखते नींद आने लगती है और आप पढ़ाई छोड़ देते हैं। दस पंद्रह दिन ऐसे निकल जाते हैं और फिर मन में आता है कि नहीं यार ये वे तो अच्छा नहीं है, मेरे को तो कोई और तरीका अपनाना चाहिए, तो मैं बुक्स पढ़ रहा हूँ तो चलो ठीक है वीडियो पे शिफ्ट हो जाता हूँ, या वीडियो देख रहा हूँ तो चलो बुक्स पे शिफ्ट हो जाता हूँ। इस हिसाब से शफलिंग करते रह जाते हैं, बात बनती नहीं है। और फाइनली फिर सेवन्थ एट्थ मंथ जब प्रिपरेशन का आता है तो लगता है कि चलो ठीक है यार अब कुछ ना कुछ कर लेते हैं, कुछ ना कुछ पढ़ लेते हैं, और फिर थोड़ा बहुत चेंजेस करते हैं अपने शेड्यूल में, अच्छे से मतलब थोड़ी सी प्रिपरेशन कर लेते हैं, रैंक नहीं आती बल्कि रैंक गिर जाती है, और फिर लगता है कि मेरा लक खराब था या मैंने तो सारी स्ट्रेटेजी ही बदल दी थी, उसके बाद भी मेरे नंबर नहीं आ रहे। बट देखा जाए तो आपने कोई स्ट्रेटेजी नहीं बदली है, आपकी स्ट्रेटेजी एकदम सेम थी। ये कड़वी बात है लेकिन सच्ची बात है, बहुत बड़ा और इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये लाइफ का, प्लीज इस बात को समझो। तो ये स्ट्रेटेजी कैसे चेंज होगी भाई? स्ट्रेटेजी चेंज होगी प्लानिंग के थ्रू। आपको प्लानिंग बहुत ज्यादा और प्रॉपर करनी पड़ेगी। अगर आप अभी तीसरे चौथे महीने में जाके सोचते हैं कि मेरे रिसोर्सेज गलत है, मेरे को रिसोर्सेज बदलने चाहिए, तो आपकी प्लानिंग बकवास है, आपने कोई प्लानिंग ढंग से नहीं करी है भाई। पहले डे वन से आपको ढंग से प्लानिंग करनी चाहिए और उसके बाद उसको एग्जीक्यूशन में लाना है। ऐसे नहीं चलना है, ब्लाइंडली काम करोगे तो कभी भी लाइफ में सक्सेस नहीं मिलेगी। प्लीज इस बात को समझ लो और अच्छे से गांठ बांध लो मेरी बात को। मैं काफी सालों से समझा रहा हूं ये बात, लेकिन स्टूडेंट्स के दिमाग में पता नहीं क्यों बात नहीं घुसती है और हमेशा मेरे से ये क्वेश्चन पूछते रहते हैं, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। एंड रियली सॉरी अगर मैंने आपके पर्सनल ईमेल का या मैसेज का रिप्लाई नहीं कर पाया हूं तो, क्योंकि मुझे रियली में बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेशन महसूस हो रही है। कल से मेरे पास बहुत ज्यादा मैसेज आ रहे हैं और लगभग हर स्टूडेंट मेरे से यही, यही बात पूछ रहा है कि जो इस बार हुआ वही अगली बार होगा तो हम क्या करेंगे। देखो भाई, सीधी सी बात है, अगर आपकी प्रिपरेशन का स्टाइल चेंज होगा, जो प्रिपरेशन जिस हिसाब से आपने अभी करी है, अगर आपने उसको चेंज किया तो ऑब्वियसली रिजल्ट भी चेंज होगा। बिल्कुल बेसिक सी बात है भाई, सीधी सी बात है, जिस हिसाब से आप इनपुट डालोगे उस हिसाब से आपको आउटपुट मिलेगा। ये बिल्कुल बेसिक सी बात है। अगर आपके इनपुट ही गलत हैं तो आउटपुट तो गलत मिलेगा ही मिलेगा, चाहे आप कुछ कर लो। ये बेसिक computer science में भी आप पढ़ रहे हैं ये सब चीजें, है ना।
तो सीधी सीधी सी बात है, आप इस बात को समझने की कोशिश करो, प्रॉपर प्लानिंग के हिसाब से चलो। प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, बिना प्लानिंग के आज पढ़ोगे कल नहीं पढ़ोगे, कल भूल जाओगे, कल पढ़ना छोड़ दोगे। सीधी सी बात है। मोटिवेशन नहीं आ रही, क्यों नहीं आ रही मोटिवेशन? भाई अंदर से मोटिवेशन आनी चाहिए आपके। अगर आपकी प्लानिंग स्ट्रांग है, आपके मन में आग है कुछ करने की, तो आप कर पाओगे, नहीं तो आप कुछ नहीं कर पाओगे लाइफ में। एक बात याद रखो प्लीज, मैं शायद टॉपिक से भटक रहा हूँ, really sorry for that, but मेरे मन में बहुत कुछ आ रहा है, बहुत थॉट्स आ रहे हैं मेरे अंदर, तो मैं आपके सब के साथ शेयर कर रहा हूँ। और मैं कोई आ, मतलब प्लान आउट करके वीडियो नहीं बनाता या कोई स्क्रिप्टिंग स्क्रिप्ट राइट नहीं करता और उसके बाद में बोलूं, ऐसा नहीं करता। जो मेरे मन में आता है मैं बिल्कुल क्लियर कट आप लोगों से बात करता हूँ, ठीक है, बिल्कुल एकदम कोई बनावटी बात नहीं और कुछ नहीं। तो इसलिए शायद मैं थोड़ा थोड़ा बीच बीच में से टॉपिक से भटक जाता हूँ, बट मेन थिंग यही है, आपको प्लीज समझ में आना चाहिए जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। Planning is the key to success. और फॉर gate एक बात याद रखो, practice is the key. Practice बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, प्रैक्टिस आप लोग नहीं कर रहे हैं। मेरे पास काफी मैसेज आ रहे हैं स्टूडेंट्स के कि सर 15 से 20 नंबर की मेरे से सिली मिस्टेक्स हो गई। अरे 15 से 20 नंबर की सिली मिस्टेक्स नहीं होती भाई, वो ब्लंडर्स होते हैं। और वो ब्लंडर क्यों होते हैं? आपकी प्रैक्टिस बहुत कम है, आपने प्रैक्टिस ढंग से नहीं करी है। और कुछ स्टूडेंट्स यूं तक कह रहे हैं मुझे कि सर हमने 30 टेस्ट दिए, 40 टेस्ट दिए, बट फिर भी बात नहीं बनी। भाई आपने उनको एनालाइज नहीं किया या कहीं ना कहीं आपकी मिस्टेक जरूर है, इस बात को समझने की कोशिश करो। gate एग्जाम स्मार्टनेस चेक करता है आपकी, इस चीज को समझो। स्मार्टनेस वो देखता है कि आप कितने स्मार्ट हैं। एक एग्जाम्पल से समझाता हूं तो आपको समझ में आएगा। जैसे आप, आप कोई बुक पढ़ लें, नोवेल पढ़ लें कि हाउ टू बी स्मार्ट, बहुत सारे ऑथर्स हैं, बहुत लोगों ने ऐसी किताबें लिखी हैं, आप पढ़ सकते हैं कि हाउ टू बी स्मार्ट या how to be fluent in something and so on. Book पढ़ो, स्मार्टनेस के ऊपर बुक पढ़ो, उसके नोट्स बनाओ, हफ्ता दस दिन उनको बैठ के समझो, रटो, जो करना है करो, और अगले दिन उठ के आप बोलो कि मैं स्मार्ट बन गया, तो बन गए क्या स्मार्ट? बिल्कुल नहीं बने। स्मार्टनेस आने में टाइम लगता है, तो प्लीज टाइम लगाओ, इस बात को समझो, टाइम लगेगा और टाइम आपको लगाना पड़ेगा। मैं आपको एक फैक्ट और बताता हूं, देखो मैंने 10 साल के अपने करियर में इस चीज को बहुत बार देखा है। अगर इस साल आपके मन में आया है कि मुझे gate देना है, तो एक साल के अंदर आप gate में टॉप रैंक नहीं ला सकते। ये बहुत कड़वी और सच्ची बात है, मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूं। अगर आपके पहले से फंडे क्लियर है, आपको बहुत कुछ पहले से आता है, तो फिर उसको एक साल का नाम नहीं देना भाई। एक साल का नाम है, नाम मैं उस बात को दूंगा जब आपको कुछ नहीं आता, आप ब्लैंक हैं, आपने आज सोचा कि मेरे को तैयारी करनी है, जैसे 2021 में सोच रहे हो और 2022 दे के आप टॉप रैंक ले आएंगे, that is not at all possible.
gate के क्वेश्चंस बहुत ट्विस्टेड होते हैं, इतने इजी नहीं होते हैं। पहले साल में तो आपको ये क्वेश्चन समझ में भी नहीं आएंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठाएंगे ना आप, उनको देखेंगे तो आपको समझने में बड़ी मुश्किल हो जाएगी, और अगर आप समझ भी जाओगे तो अप्रोच तो बिल्कुल ही अलग होएगी। आप ईस्ट चल रहे होगे और अप्रोच वेस्ट से जानी होगी, मतलब इस तरीके से चलोगे तो क्वेश्चन सॉल्व होगा, लेकिन आप इस तरीके से सोच रहे होगे तो सोच भी डेवलप नहीं होती है और क्वेश्चन समझ में भी नहीं आते हैं, बहुत प्रॉब्लम होती है। अगर आपको ये सब दिक्कत आती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। रादर मुझे पता है हर स्टूडेंट को ये दिक्कत आती है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन समझ ही नहीं आते तो सॉल्व कहां से करोगे भाई। पहले साल में तो इतनी दिक्कत आती है, सेकंड ईयर में जाके थोड़ी बहुत मैच्योरिटी आती है। एक सीधी सी बात मैं काफी बार वैसे बताता भी हूं, हमारे माइंड्स के माइंड के अंदर कट्स बनते हैं। जैसे आप लोग डंबल उठाते हैं, आपके बाइसेप्स में कट्स बनते हैं ना, ऐसे माइंड में भी कट्स बनते हैं, तब जाके चीजें दिमाग में घुसती हैं और समझ में आती हैं। जो स्मार्टनेस वाली बात कह रहा हूं ना, तो स्मार्टनेस वाली बात तब आएगी जब आपके माइंड में कट्स बन जाएंगे। तो अब आप सोचो कि आप एक दिन में पचास बार या हजार बार डंबल उठा लो तो क्या अगले दिन आपके कट्स आ जाएंगे बाइसेप्स में? बिल्कुल नहीं आएंगे। कम से कम छह महीने एक साल आपको लगातार मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाके कुछ बनता है। तो ऐसे ही आपको gate के लिए भी इसी स्टाइल से ही पढ़ना पड़ेगा। टाइम लगेगा, इस बात को समझो और टाइम को लगाओ। gate कम्युनिटी बेवकूफ नहीं है, जो आईआईटी के प्रोफेसर हैं वो भी बेवकूफ नहीं है। उन्होंने थर्ड ईयर में क्यों रखा है gate, क्यों एलिजिबिलिटी बढ़ाई है, इसीलिए बढ़ाई है ताकि बच्चा सेकेंड ईयर में सोचना शुरू करे, थर्ड ईयर में gate का अटेम्प्ट दे, उसको समझ में आए कि मैं कहां स्टैंड करता हूं, और फाइनली जब फोर्थ ईयर में वो आए gate में अच्छी रैंक ले आए और अपना आईआईटी में जहां पे भी एडमिशन लेना है वो ले ले, उसका साल खराब ना हो। पहले क्या होता था, फाइनल ईयर में ही एलिजिबिलिटी होती थी, तो स्टूडेंट थर्ड ईयर से सोचने की कोशिश करता था, फोर्थ ईयर में देता था, एक साल में कुछ बात बनती नहीं थी, ना उसको समझ में कुछ आता था, या तो वो छोड़ देता था या फिर ड्रॉप करता था। ड्रॉप करता था तो वही बात है, साल दो खराब कर लेता था आपने। तो प्रोफेसर ने यही सोचा कि क्यों ना हम थर्ड ईयर में कर दें ताकि स्टूडेंट्स का एटलीस्ट एक साल तो बचे। ठीक है, समझ रहे हो? तो और ये बात भी ध्यान रखना, जो फाइनल ईयर तक क्वालिफाई कर जाते हैं, जिनकी बहुत अच्छी रैंक आ जाती है, भाई कोई भी आपको सच्चाई नहीं बताएगा, लेकिन मैं आपको सच्चाई बता रहा हूं, उन्होंने फर्स्ट ईयर से या सेकंड ईयर से सोच लिया था कि हमें gate देना है और हम करेंगे। ठीक है, तो इनडायरेक्टली आप मान के चलो वो दो साल या तीन साल ड्रॉपर हैं, वो फर्स्ट ईयर वाले नहीं हैं। तो आप अपने आप से क्यों एक्सपेक्ट करते हैं कि एक ही साल में मेरा gate क्वालिफाई हो जाएगा? ठीक है, तो प्लीज इस बात को समझने की कोशिश करो। रिपीटर हर स्टूडेंट लगभग रिपीटर है, और ये फैक्ट मैं आपको बताता हूं। चलो मैं एक बात आपको और बताता हूं, हर एक स्टूडेंट का लगभग एम होता है कि मुझे टॉप हंड्रेड में रैंक लानी है gate में, है ना। स्टैटिस्टिक्स उठा के देखो, more than sixty percent of the students dropper होते हैं, more than sixty percent of the students.
ठीक है, तो प्लीज इस बात को समझो, वो रिपीट कर रहे हैं। क्यों रिपीट कर रहे हैं? क्योंकि एक बारी में चीजें समझ नहीं आती हैं gate में। ठीक है, ट्विस्टेड क्वेश्चंस हैं, इनको पढ़ने में समझने में टाइम लगेगा, तो टाइम लगाओ और प्लीज प्लान्ड वे से चलो, बिना प्लानिंग के काम मत करो। ठीक है, तो कैटेगरी वन में मत रहो, कैटेगरी टू में आने की कोशिश करो। कैटेगरी टू के कौन स्टूडेंट्स हैं? कैटेगरी टू में वो स्टूडेंट्स हैं जिनको अच्छे से ये बात पता है कि जिस वे से मैंने अभी स्टडी करी है, अगर मैं उसी वे से स्टडी करूंगा तो मेरे को सक्सेस नहीं मिलेगी, मेरे को वे चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, बट पता है क्या होता है, नोइंगली या अननोइंगली काफी स्टूडेंट्स कैटेगरी वन में ही रह जाते हैं। जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया था कि पहले मंथ जोर से स्टडी करी, सेकंड भी करी, लेकिन थर्ड में धीरे धीरे जोश कम होता गया एंड सो ऑन। तो नोइंगली या अननोइंगली आपसे मिस्टेक्स हो जाती हैं। ठीक है, तो प्लीज इन मिस्टेक्स को अवॉइड करने की कोशिश करो। ठीक है, तो कैटेगरी टू में आओ। कैटेगरी टू में हो अगर आप ऑलरेडी, तो आप you are safe, I congratulate you. और अच्छे से तैयारी करो, रैंक जरूर आएगी, हंड्रेड परसेंट आएगी। ठीक है, काफी लोग ये भी कहते हैं कि आ, मतलब अलग-अलग बाकी स्टूडेंट्स पे भी बहुत डिपेंड करता है, रिलेटिव एग्जाम है तो टॉप हंड्रेड में तो सिर्फ हंड्रेड स्टूडेंट्स ही आएंगे, तो हम तो बीच में नहीं आ सकते एंड सो ऑन। मैं आपको मार्क्स बता देता हूँ भाई, कोशिश करो किसी भी तरीके से एम रखो 70 प्लस मार्क्स लाने की। अगर आपके 70 प्लस मार्क्स आ गए ना, आप टॉप हंड्रेड में आ जाएंगे, हंड्रेड परसेंट, आपको कोई रोक नहीं सकता। ठीक है, नंबर पे फोकस करो, आप कंपटीशन को मारो गोली, सब कुछ छोड़ दो दिमाग से कि कौन बच्चा क्या कर रहा है, कौन क्या नहीं कर रहा है, आप नंबर पे फोकस करो। सौ मार्क्स का पेपर है, मेरे को सत्तर प्लस नंबर लाने हैं, मैं टॉप हंड्रेड में आ गया, बस ये चीज मान के चलो। ठीक है, इस हिसाब से तैयारी करो कि सेवेंटी प्लस नंबर तो मुझे चाहिए ही चाहिए, और अगर एट्टी प्लस ले आते हो तो टॉप टेन में आ जाओगे, हंड्रेड परसेंट मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूँ। नंबरों पे फोकस करो, ठीक है, नंबर अच्छे लाने की कोशिश करो, आपकी मैं बता रहा हूँ हंड्रेड परसेंट आपको सक्सेस जरूर मिलेगी। और प्लीज प्लानिंग के हिसाब से चलो, जो गलतियां अभी करी हैं एटलीस्ट उनको नोट डाउन कर लो, और अगर वो बाय चांस मिस्टेक्स आपसे दोबारा हो रही हैं तो प्लीज जो नोट डाउन किया हुआ है ना, किसी डायरी में लिख लो या किसी पेपर पे लिख लो, और बेशक से इस पेपर को अपने वॉल पे चिपका दो जहां पे बैठ के आप पढ़ते हो, ताकि वो मिस्टेक मेरे से दोबारा दोबारा ना हो। ठीक है, अगर आपकी प्रैक्टिस कम थी तो वो लिख लो, प्रैक्टिस पे ध्यान लगाना इस साल। अगर आपकी थ्योरी कमजोर थी तो थ्योरी पे ध्यान लगाना, ये बात लिख लो एंड सो ऑन। मैं इतना डिटेल में नहीं दे सकता क्योंकि मुझे नहीं पता आपकी क्या स्ट्रेटेजी थी, आपने क्या चीज फॉलो की थी, बट मेन थिंग है कि आपको सक्सेस नहीं मिली है, that means कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी थी। और प्लीज ये बात अपने मन से निकाल दो कि टॉपर्स बहुत अलग होते हैं, वो कहीं और से ही आते हैं, वो मार्स से आए हुए हैं या पता नहीं कहाँ से आए हुए हैं, उनका दिमाग बहुत तेज है। दिमाग वगैरह किसी का कोई तेज या किसी का कम नहीं होता, सब एक जैसे होते हैं। प्लीज कोशिश करो इस बात को समझने की, everything depends on your planning and thought clarity. जितने थॉट्स आपके क्लियर होंगे और जितना आपका अपने माइंड पे कंट्रोल होगा, आप उतना ज्यादा और उतने आराम से सक्सेस हासिल कर सकते हैं। मैं हमेशा आप लोगों को अपना एग्जाम्पल देता हूं ताकि आप लोग इंस्पायर हो सके। मैंने 32 इयर्स की एज में gate में टॉप 100 में रैंक ला पाया हूं, after marriage, after having a baby of 1 year.
तो अगर मैं कर सकता हूं तो कोई भी कर सकता है भाई। मेरी तो सिचुएशंस बहुत ज्यादा एडवर्स थी, बहुत ज्यादा, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो। आप तो बहुत बहुत ज्यादा कंफर्ट जोन में है, आपके पेरेंट्स का हाथ आपके सिर पे है, वो आपको पूरी हद तक, किसी भी हद तक जा करके आपको सपोर्ट कर रहे हैं। मैं जानता हूं इस चीज को, आप माने या ना माने, बट आपको अंदर से तो फीलिंग होगी कि पेरेंट्स मुझे बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। तो अगर आपको इतना अच्छा कंफर्ट जोन मिला हुआ है, इतनी फैसिलिटीज हैं, तो प्लीज उनको यूटिलाइज करो। प्लीज मेरी सजेशन है, प्रॉपर प्लानिंग करो, प्रॉपर काम करो, आपको हंड्रेड परसेंट सक्सेस मिलेगी। और इधर उधर के ऑप्शंस देखना बंद कर दो। ये टेस्ट दे लेता हूं, वो टेस्ट दे लेता हूं, अभी ये टेस्ट आएगा, अभी वो टेस्ट आएगा, भाई ऐसे कुछ नहीं होगा। एक टेस्ट पे फोकस करो और पूरा अच्छे से उसमें घुस के पढ़ाई करो, ठीक है। That is the key to success. जिसको भी सक्सेस मिली है लाइफ में, आप एक बात ये याद रखना, देखो किसी भी टॉपर से पूछना, किसी भी टॉपर से आप पूछ लो, top hundred ranker, top ten ranker, आप उससे करियर गाइडेंस लो, आप उससे पूछो कि आपने और कौन कौन से टेस्ट दिए थे। अगर कोई बता दे कि मैंने ट्रिपल आईटी हैदराबाद का टेस्ट दिया था, मैंने एन I L E T या जो भी आलतू फालतू टेस्ट के नाम लेते हो, सो सारे टेस्ट के नाम लो, कोई बोल दे कि मैंने इन टेस्ट की भी तैयारी की थी, तो मैं आपके सामने बैठा हूं, आप मुझे जो बोलना आप बोल देना। मैं आपके सामने एग्जाम्पल हूं, मेरी रैंक आई है, मैंने आज तक कोई कोई भी टेस्ट एक्सप्लोर नहीं किया और ना ही कोई टेस्ट फालतू का दिया है आज तक, क्योंकि मुझे पता था, मेरा एम क्लियर था कि मुझे यही करना है और मैं यही करूंगा, ठीक है। तो प्लीज इस बात को समझो, बैकअप लेना नो डाउट अच्छी बात है, बट आप इसको रॉन्ग सेंस में मत लेके जाओ, ठीक है। पहले एक तरीके से फोकस करो, एक काम को अच्छे से करने की कोशिश करो, हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप बिल्कुल हार गए हैं, आपका बिल्कुल भी पढ़ने का मन नहीं है, तब आप दूसरे ऑप्शंस की तरफ जा सकते हैं, बट प्लीज एटलीस्ट एक बार हंड्रेड परसेंट तो दो ना अपना, ठीक है। अगर आप हंड्रेड परसेंट नहीं दे रहे हैं तो फिर तो मैं क्या कर सकता हूँ, ठीक है। चलिए ठीक है, वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, मुझे और ज्यादा नहीं बोलना चाहिए। Thank you all of you, ठीक।